हेलो,वलकम टू माई चानल तो मैंने यह स्टाम बनाई थी वाक्सिल स्टाम मैंने प्रीविस वीडियो में से दिखा था कि कैसे बनाते हैं तो मैंने इससे यूज ने किया था क्योंकि बहुत लंबा वीडियो जा रहा था तो आज मैं आप लोगों को इसमें पूरा full tutorial में बना रही हैं और इसको पूरा यूज़ करके दिखाऊँगी तो आप इसके लिए glue gun stick का यूज़ कर सकते हो glue gun stick का मैं यूज़ करूँगे और अगर glue gun आप के पास नहीं है तो आप stick के चोटे-चोटे टुकड़े करके और आप उसे डिंज से मेड कर सकते हो और तो पर उसक कर सकते हो चलिए Sore All Cl黨 करती हूं तो भ्लु टियों क्वाझ को बन इसके फ्रवाद willen कर देद हुआ है अच्या को आपको बता दो कर लेकिंग होगे। तो आपको मिल जाएगा तो मैं उसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी मेरे पास थी वह मैंने यूस किया है लेकिन अभी वह कतम हो गई है तो इस तरह से आपको मैंने यहां पे नीचे में ग्लास का पीस रखा वह ताकि असानी से मेरी व्यक्सेल स्टैंप मतलब कर सक अब इसे निकाल यह देखें यह मैंने निकाल लिया यह शेप तो बहुत ही अच्छा है इसका लेकिन मैं आपको यह सजस्ट करूंगी ना किया वैक्सल स्टैंप कि जहां पे शेप दिया हुए है वहां पे पेंट ना करें आप इसके साइट पेंट कर दें लेकिन इस लेकिन पेंट नहीं निकला लेकिन इसका मैं देख रहे हो पेंट निकल जा रहे हैं तो आप यूज ना करें पेंट मैं यहीं सजस्ट करूंगी आप साइट पेंट कर दें लेकिन इसके इस वाले एरिया पेंट नहीं करें तो अब मैं इसके पेंट करते हूं गोल्डन यह बाइब पैंट करने के बाद यह बहुत अच्छा लग रहा है लूकिस का रहा है पूरा शेप तो बहुत मस्ता है आप देखे कितना प्यारा शेप आया है लेकिन आप बस इसे राक्स स्टम्न को पेंट ना करें अच्छा मैंने स्टैंप कैसे बनाई है इसकी में लिंक डिस्क आप मानना है मैं यह हार्ट वाली अब बना रही हूं तो चलिए ऐसी आप लगा दें उसके बाद इसे ड्राइ होने के लिए छोड़ें पर साइट से पकड़ कि आप इसे निकालें और यह देखें इसका पूरा पेंट बाहरा आगया अच्छा ही वह मुझे निकालना पड़त अब मैं इस पर गोल्ड लगाऊंगे और आप कुछ भी कलर पेंट कर सकते हो और मैं आप गोल्ड लीफ लगा रही हूं तो पहले मैं ग्लू का यूज़ कर रहे हूं उसके बाद में गोल्ड लगा देती हो इसमें अच्छा आपके आपको अगर ऐसे नहीं करना कि ग्लू ग कर दो और फिर उसका यूज कर लो और यह में पास कुछ ट्राइ लीफ है उसको मैं लगा रहे हूं उपर के साइट पो डीचर में मैं स्टैंप मारूंगी तो आप कुछ भी यूज कर सकते हो अपने पसंद का अच्छा बनता है इससे भी तो मैं यहाप पर ड्राइ लीफ का य वाओ यह भी शेप बहत अच्छा है इसका लेकिन देखिए उपर पेइंट इसका अच्छा ही हो रहा है सारे का पेंट निकला रहा है यह तो मुझे निकलना पड़ता हूं मैंश पेंचलवर पेंट करी तो आप नीमाले में मेचल्वर प्लूडर का ही यूज कर रही हूं मैं इसको paint कर लेती हूं silver color से और फिर इसमें मैं हलका-लका आप fingers से paint को blend कर ले तो अच्छा हो जाएगा फिर ऐसे आपको paint कर इसमें brushes मैं इसमें हलका-लका metallic powder इसमें यूज कर ले रही हूं उसके leaf पर भी अब मैं हलका-सा golden metallic powder लेकर इसमें हाइलाइट करूँगी इस तरह से अपने finger से आप इसमें हाइलाइट कर दे तो एक अच्छा सा लुका जाएगा इसमें अब मैंने आप एक और dry leaf लिया है उसको में dry leaf आप कर सकते हो कॉपी के बीच में आप रखके इसे और छोड़ तो फिर ही अपने आप dry हो जाती है तो अप ऐसे इसका यूज कर सकते हो मैं इसमें की वाला पंच करूंगी स्टैम्प को तो देखते हैं यह कैसे बनती है वाव इसका में निकल लेकिन शेप देखे कितना प्यारा है एक अब मैं इस पर पेंट कर दियू मैंने इसमें रेड कलर पे थोड़ा सबूर्द कर लें गोल्डन मेटालिक पाउडर एक करके कलम बदा लिया देखे कितना अच अचा है तो मैंने अच्ञार ने कर लिया देखे की मस्त लग रहा है एक तौड़ा थोड़ा हाइलाइथ करोंगी पहले मैं इस पर गोलन लगा लेती हूं हलका सा हाइलाइथ करने के लिए तो और ज़्यादा थोड़ा शाइन आ जाएगा तो प्यारा लगेगा इनencias वी पर कर लिया अब मैं आपको बताऊंगी कि अपके से बनाएं प्रीन वाले के लिए बहुत लोग एक्सिल स्टैम्प लेते हैं लेकिन उसको लेने की जरूत निया मैंने का यूज किया है पर आप कोई भी प्लेन काप यूज कर सकते हो और मैंने इसको बनाने के लिए एक लीफ ली ले लिए और मैं इस पे भी पूरे इसको कवर करना है आपको ग्लू से ठीक है और ऐसे पंच कर देना है साइट साइट पर मैं इसके गोल लीफ लगा रही हूं आप चाहो तो लगाओ नहीं चाहो तो आप कुछ भी पेंट कर लो कुछ भी कर लो यह से भी छोड़ सकते हो मै लेकिन गोल लीफ लगा रही हूं थोड़ा इसके लूग को और इन्हेंस करने के लिए तो चलो अब यह ड्राय हो गया इसको निकालते हैं वाओ यह देखो कितना प्यारा लग रहा है यह बीच में बलकुल ग्रीन लीफ है और साइट पे मैंने गोल लीफ से इसको हाइलाइ है और नीचे में स्टैंप मारूंगे ठीक है तो चलिए देखते हैं यह कैसा बनता है वाओ शेप तो बहुत अच्छा है इसका भी यह देखे कितना प्यारा लग रहा है लेकिन यही के इनके जो पेंट है वो निकल रहे हैं अब खैर यह निकल गया है अच्छा है और इसको बनाने के लिए मैंने इस कलर के पेंट को बनाने के लिए नखा साफ लाइट ओरेंज का शेड यूज करें आप इसे हाहिलाइट करनी के लिए हमने इसकी लीफ को भी पेंट कर दोंगी ठीक तो से और प्यारा लग लगे तेखिये एससे भी कितना प्यारा लग रहे लेकिन वे आपर वाली लीफ को भी मैं हाई-लाइट करूं इसमें थोड़ा तो चलिए देखते हैं अप यह देखिए पेंट करने के बाद ऐसी लग रही है कितनी प्यारी लग रही है ना सारी वैक्सिल स्टैम बहुत प्यारी बनी है मेरी और इसको कैसे यूज करने तो इसे मैंने यहां पर एक इन्वालप लेया है उस पर आप ऐसे लगा सकते हो ग्लू गर नीचे यूज करो स्ट इस तरह से देखें वाइट पर इस तरह से बनाके रख सकते हो आप जैसे डाइरेक्ट आपको जहां पर भी करना है ना वहां पर डायरेक्ट ग्लू का यूज करो और उसे पंच कर तो ठीक है तो पर इसे भी यूज कर सकते हैं कितनी प्यारी लग रही है यह देखिए सारी बहुत ही एलिगेंट लग रही है आप इनको ऐसे यूज कर सकते हो और यह बिल्कुल टू इंग्रीडियंट से बनी हुई मेरी वैक्सिल स्टैंप और वह तू इंग्रीडियंट्स कौन से हैं इसके लिए आपको मेरा वीडियो देखना पड़ेगा वैक्सिल स्टैंप वाल इसके लुक को इसे लगांने के बाद तो आप इसे कहीं पर विसे यूज करो gift hampers पे और कहीं पे बेंवलब पे यूज़ करो कहीं पे भी यूज़ करो ये बहुत प्यारा लगता है ये देखे आउल वाला कितना प्यारा लग रहे है सारे ही stamp बहुत प्यारे है मैं ऐसे अपने एक box में रख देती हूँ ये जो box आप देख रहे हो तो प्लीज लाइक, शेर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूनना थैंक्स वोचिंग